नमस्ते, आपका स्वागत है हमारे चैनल ग्रेमेटस बॉट में। और मेरी आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप ZIP File को कैसे Unzip करके GitHub के ऊपर अपलोड कर सकते हैं और GitHub पे एक repo को तैयार कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको प्ले स्टोर पे जाना है और प्ले स्टोर पे जाने के बाद आपको यहाँ पे एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा जिसका नाम है जेड अर्चीवर। आपको इस एप्लीकेशन को अपने एंड्रॉयड डिवाइस के अंदर इंस्टॉल करना है और फिर इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको उस फोल्डर के अंदर जाना है जिस फोल्डर के अंदर आपने अपनी ZIP File को रखा हुआ है। तो मैंने डॉक्यूमेंट्स के अंदर अपनी ZIP File को यहाँ पे अपलोड करके रखा हुआ है, जो कि मेरी एवं मारिया की repo है जिसके अंदर यू आर एल शॉर्टनर मैंने ऐड किया है। आपको बस इस repo को क्लिक करना है और यहाँ पे एक्सट्रैक्ट here के ऊपर क्लिक कर देना है। तो हमारी जो repo का फोल्डर है यहाँ पे एक्सट्रैक्ट हो जाएगा। आप इस फोल्डर के अंदर देख सकते हैं यहाँ पे हमारी सारी फाइल्स हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको अपने GitHub अकाउंट के अंदर लॉगिन करना है अपने ब्राउज़र के, और आपको यहाँ पे आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद ये मेरा होम पेज है। आपको यहाँ पे repo को नाम देना होगा, तो मैं इसे नाम दे देता हूँ सर्च बॉट, और यहाँ पे क्रिएट न्यू Repository के ऊपर क्लिक कर दूंगा। इसके बाद आपको यहाँ पे ये वाला बटन दिख रहा है uploading as an an existing file, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और इसके ऊपर फिर क्लिक करना है चूज़ your files पे और अपने फाइल मैनेजर के अंदर जाना है। फाइल मैनेजर में आने के बाद आपको यहाँ पे अपने फाइल मैनेजर को ओपन करना है और वहीं पे जाना है डॉक्यूमेंट्स के अंदर जहाँ पे मैंने अपनी फाइल को Unzip करके रखा हुआ है, U R L auto delete. और आपको यहाँ पे तीन फोल्डर दिखाई देंगे, एक तो एसेट, डाटाबेस, प्लगइन्स। आपको इन तीन फोल्डर को छोड़कर यहाँ पे जितनी भी फाइल हैं आप फोल्डर्स को अपलोड नहीं कर सकते हैं GitHub के ऊपर, तो आप फाइल्स फाइल्स को अपलोड कर सकते हैं। आपको यहाँ पे उन सारी फाइल्स को सेलेक्ट करना है और फिर यहाँ पे सेलेक्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। तो हमारी जो फाइल्स हैं यहाँ पे अपलोडिंग चालू हो जाएगी हमारी फाइल्स की। मैं यहाँ पे कुछ देर वेट करूँगा। इसके बाद जब फाइल अपलोड हो जाए आपको स्क्रॉल डाउन करना है और कॉमिट चेंजेस के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे हमारी फाइल प्रोसेस हो रही है, तब तक आपको क्या करना है, कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए मैं यहाँ पे फाइल मैनेजर के अंदर जाऊँगा। अपने फाइल मैनेजर में जाके मैं अपने डॉक्यूमेंट्स फोल्डर के अंदर जाऊँगा और फिर उसके बाद अपनी repo के फोल्डर के अंदर जाऊँगा। तो ये जो फाइल्स है मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दी है, मैं इन फाइल्स को डिलीट कर दूँगा क्योंकि मैंने इसे repo के अंदर अपलोड कर दिया है, तो मेरे को बाद में कन्फ्यूजन नहीं रहेगी। तो मैं इन्हें यहाँ पे डिलीट कर देता हूँ। अब आप यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे तीन फोल्डर्स हैं। आपको इन्हीं इसी नाम से तीन फोल्डर क्रिएट करने हैं अपनी Repository के अंदर। और आप याद रखना कि आप स्मॉल लेटर्स का यूज़ कर रहे हैं जैसे इसमें repo के अंदर है। इसके बाद आपको यहाँ पे थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना है और क्रिएट न्यू फाइल पे क्लिक करना है। इसके बाद जो मैं पहला यहाँ पे मैं जो पहला यहाँ पे डाटाबेस बना वो फोल्डर बनाऊंगा वो बनाऊंगा डाटाबेस के नाम से, डाटाबेस, और यहाँ पे स्लैश एंटर करूँगा तो ये यहाँ पे फोल्डर क्रिएट हो जाएगा। अब यहाँ पे आप किसी भी फाइल को यहाँ पे नाम दे सकते हैं और यहाँ पे प्रीव्यू के ऊपर क्लिक करके कॉमिट न्यू फाइल के ऊपर क्लिक कर दें। तो मेरा यहाँ पे फोल्डर क्रिएट हो चुका है। अब इसके बाद अगेन आपको यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करना है फाइल्स के ऊपर, वो थ्री डॉट्स के ऊपर, और Upload Files पे क्लिक करना है और चूज़ फाइल करनी है आपको। वापस मैं फाइल मैनेजर पे जाऊंगा और आपको उसी अपने उसी फोल्डर के अंदर नेविगेट करना है।
ठीक है, अब यहाँ डाटाबेस वाला फोल्डर था, आपको इसे ओपन करना है और इसके अंदर जितनी भी फाइल्स हैं इसे यहाँ पे अपलोड कर देना है। याद रखना कि जैसे repo के अंदर आपको फोल्डर्स दिए गए हैं आपको उसी नाम से फोल्डर क्रिएट करना है, आपको चेंजेस नहीं करने हैं, वरना जो आपकी repo है वो वर्क नहीं करेगी। अब इसके बाद मैं अगेन यहाँ पे क्लिक करूँगा और क्रिएट न्यू फाइल के ऊपर क्लिक करूँगा और जो हमारा दूसरा फोल्डर है वो क्रिएट करूँगा। हमारा दूसरा जो फोल्डर है उसका नाम है प्लगइन्स, और यहाँ पे स्लैश एंटर करूँगा तो ये फोल्डर क्रिएट हो जाएगा। हाई के नाम से एक फाइल बना दूंगा, यहाँ पर कॉमेट न्यू फाइल के ऊपर क्लिक कर दूंगा। आप चाहे तो इस हाई वाली फाइल को अपलोड कर सक डिलीट कर सकते हैं बाद में। मैं इस फाइल को बस यहाँ पे क्रिएट क्रिएट इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि आप बिना फाइल के फोल्डर क्रिएट नहीं कर सकते GitHub के अंदर। अब मैं यहाँ पे प्लगइन्स वाले फोल्डर को पूरा अपलोड करूँगा, वापस जाऊँगा, ये मेरा प्लगइन्स वाला फोल्डर है और यहाँ पे इन फाइल्स को सेलेक्ट करके सारी फाइल्स को आप एक एक करके सेलेक्ट करना है और यहाँ पे सेलेक्ट कर दूँगा और ये मेरी सारी फाइल्स यहाँ पे अपलोड हो जाएंगी। फिर इसके बाद नीचे आके यहाँ पे कमेंट चेंजेस के ऊपर क्लिक कर दूँगा। तब तक मैंने जो फोल्डर अपलोड कर दिए मैं इन फोल्डर्स को यहाँ से डिलीट कर दूँगा। इसके बाद जो मेरा लास्ट फोल्डर बचा हुआ है वो वैसे तो यहाँ पे एसेट फोल्डर है, इसकी ज़रूरत नहीं है हमें, लेकिन मैं क्योंकि आपको दिखा रहा हूँ कि आप Unzip Files को कैसे अपलोड करें तो मैं इसे भी यहाँ पे अपलोड कर देता हूँ। मैं एसेट्स के नाम से एक फोल्डर बनाऊँगा और हाई फाइल क्रिएट करके यहाँ पे कॉमेट फाइल चेंजेस कर दूँगा और उस फाइल को यहाँ पे अपलोड कर दूँगा। मैंने गलती से क्रिएट फाइल पे क्लिक कर दिया, आगे गलती से मैं यहाँ पे Upload Files के ऊपर क्लिक करूँगा और इस Upload Files के अंदर मेरी एक इमेज है, बस मैं उसे यहाँ पे अपलोड कर दूँगा। मैंने इमेज सेलेक्ट करी और फिर उसके बाद कॉमेट चेंजेस के ऊपर क्लिक कर दिया। यहाँ पे जो मेरी पूरी repo थी, अब मैं इस फोल्डर को भी यहाँ पे डिलीट कर सकता हूँ। ये पूरी मैंने repo GitHub के ऊपर अपलोड कर दी है इतनी जल्दी, और मेरी यहाँ पे पाँच मिनट के अंदर मेरी पूरी repo you R L shortener के साथ अपलोड हो चुकी है GitHub के ऊपर। अब इस repo को आप कैसे डिप्लॉय कर सकते हैं हेरोकू पे या वी पी एस के ऊपर, इसके ऊपर मैं जल्दी से वीडियो लेकर आऊँगा, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। हमारी आज की इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।